All right guys, I hope you guys are doing well. और आज के इस वीडियो में हमारे पास है three hooded sweatshirt. Let's start the video. ये एक ब्लू कलर का हुडेड Sweatshirt है और ये लिवाइस की तरफ से आता है, तो चलो इसे खोलते हैं। इस Sweatshirt को आप फ्रंट से देखोगे ना, यहाँ पे आपको एक बड़ा सा हुड देखने को मिल जाता है, यहाँ पे आपको ड्रॉस्टिंग देखने को मिल जाते हैं। चेस्ट में आपको यहाँ पे लिवाइस की ब्रांडिंग देखने को मिल जाएगी, जो कि एक बहुत ही अच्छी प्रिंट है और इस तरह से ना जल्दी से ख़राब भी नहीं होने वाला है, लंबा चलने वाला है। ब्रांडेड Sweatshirt है और यहाँ पे हमें लॉन्ग स्लीव देखने को मिल जाते हैं। नीचे चले तो यहाँ पे हमें कंगारू पॉकेट देखने को मिल जाते हैं। डेप्थ वगैरह काफ़ी अच्छा है और दोनों साइड से आपके हाथ आराम से अंदर चले जाएंगे और आपको गर्मी फील होगा। और आप नीचे जाओगे ना, यहाँ पे हमें रिब्ड हैम देखने को मिल जाते हैं, जो कि इजीली स्ट्रेच हो जाता है और आपके बॉडी के अकॉर्डिंग आराम से फिट आ जाएगा। और यहाँ भी हमें रिब्ड कप देखने को मिल जाता है, जो कि छूने में काफ़ी ज़्यादा सॉफ्ट है, स्मूथ है और ये आपके हैंड के अकॉर्डिंग ना फिट आ जाएगा और इजीली स्ट्रेच हो जाता है और आपको पहनने में काफ़ी ज़्यादा कंफर्टेबल फील होगा। इस हुडेड Sweatshirt को आप पीछे से देखोगे तो पीछे से आपको कोई भी तरह का प्रिंट और स्टाइल देखने को नहीं मिलता है। पीछे से इसे बड़ा ही सिंपल रखा गया है और देखने में बहुत ही ज़बरदस्त लग रहा है। ठीक इसी Sweatshirt के नीचे आपको यहाँ पे एक छोटा सा लिवाइस का ब्रांडिंग देखने को मिल जाएगा, जो कि देखने में काफ़ी ज़्यादा अच्छा लग रहा है। फैब्रिक की बात करूँ तो इसमें आपको 100% कॉटन मिलता है। कपड़ा छूने में बहुत ही ज़्यादा वाला प्रीमियम है और आपको डेफिनेटली ये चीप कहीं से नहीं लगेगा और ये छूने में काफ़ी ज़्यादा सॉफ्ट एंड स्मूथ है और फैब्रिक भी आपको इसमें थोड़ा मोटा मिलेगा। लेकिन मैं सच सच कहूँगा तो आपको अंदर की साइड यहाँ पे कोई भी फर देखने को नहीं मिलता है या फिर आपको कुछ गर्म रखने वाले चीज़ ऐसे अंदर से लगे हुए नहीं मिलते हैं। ये जैसा फ्रंट से दिख रहा है बिल्कुल वैसा ही है। और बाकी ये आप कम ठंडी के लिए यूज कर सकते हो, ये देखने में काफ़ी ज़्यादा अच्छा लगेगा, लाइट वेट है और ये काफ़ी ज़्यादा अच्छा दिख भी रहा है। इसमें हमें एक टैग लगा हुआ मिल जाता है। इस टैग में इसकी प्राइस लिखी हुई मिलती है हमें दो हज़ार नौ सौ निन्यानवे रुपये। डोंट वरी, ये हुडेड Sweatshirt मैंने खरीदा है एक हज़ार एक सौ निन्यानवे रुपये में। लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा और अभी इसमें सिक्सटी परसेंट ऑफ चल रहे हैं। पहनने के बाद देखें, देखने में कुछ ऐसा दिखता है। पहनने में काफ़ी ज़्यादा कंफर्टेबल है, हल्का है, लाइट वेट है और बहुत ही आरामदायक है। और साथ ही साथ ये ना बहुत ही अच्छा लुक प्रोवाइड कर रहा है। इधर आपको लिवाइस फ्रंट में लिखा हुआ मिल जाता है और इसके बैक में कोई भी तरह का स्टाइल नहीं मिलता है। इसे बैक से सिंपल रखा गया है और देखने में काफ़ी ज़्यादा कूल एंड एस्थेटिक लग रहा है। दूसरे नंबर पे हमारे पास जो हुडी आता है ये आता है पूमा की तरफ से और ये नेवी ब्लू कलर का हुडी है। जैसा कि ये वीडियो में दिख रहा होगा, ये देखने में काफ़ी ज़बरदस्त है। इसमें हमें एक बड़ा सा हुड मिल जाता है देखने को। यहाँ पे आपको अंदर की साइड पूमा की ब्रांडिंग देखने को मिल जाता है। ठीक आपको चेस्ट में यहाँ पे पूमा लिखा हुआ मिल जाता है, वो भी बड़े वाले प्रिंट में, जो कि देखने में काफ़ी ज़्यादा अच्छे लग रहे हैं। और इसकी प्रिंट की क्वालिटी की बात करूँ ना, बहुत ही अच्छा प्रीमियम क्वालिटी यूज करा गया है और आपको ना इसके प्रिंट को लेके कोई भी तरह का प्रॉब्लम नहीं होने वाला है। इसमें हमें ड्रॉस्टिंग देखने को मिल जाते हैं, लॉन्ग स्लीव देखने को मिल जाते हैं, यहाँ पे हमें रिब्ड कप देखने को मिल जाता है। नीचे आने पे यहाँ पे हमें कंगारू पॉकेट देखने को मिल जाते हैं। डेप्थ वगैरह काफ़ी अच्छा है, हाथ दोनों साइड से अंदर चले जाएंगे।
नीचे आने पे यहाँ पे हमें रिब्ड हैम देखने को मिल जाता है, जो कि इजीली स्ट्रेच हो जाएगा और पहनने के बाद आपके बॉडी के अकॉर्डिंग आराम से फिट आ जाएगा। और इस वाले हुडी के अंदर देखने पे ना यहाँ पे हमें फर देखने को मिल जाता है, जो कि आपको ठंडी से बचाएगा और आपको अंदर से गर्म रखेगा। इस हुडी को भी पीछे से काफ़ी ज़्यादा सिंपल रखा गया है, यहाँ आपको कोई भी तरह का प्रिंट या स्टाइल देखने को नहीं मिलता है। इस हुडी के कॉर्नर पे यहाँ पे आपको पूमा की ब्रांडिंग देखने को मिल जाएगी, जो कि देखने में काफ़ी ज़्यादा अच्छा लग रहा है। और ये वाकई में 100 परसेंट कॉटन है, फैब्रिक छूने में काफ़ी ज़्यादा सॉफ्ट है, स्मूथ है और काफ़ी ज़्यादा प्रीमियम क्वालिटी का है। और मैंने ये हुडी लिया है सत्रह सौ रुपये में, लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। और ये हुडी मेरे तरफ से रिकमेंडेड है, अगर आप जाना चाहते हो तो डेफिनेटली जा सकते हो। पहनने के बाद देखें, देखने में कुछ ऐसा दिखता है, पहनने में काफ़ी कंफर्टेबल है और देखने में भी काफ़ी ज़्यादा अच्छा लग रहा है। और ये रेगुलर फिट के साथ आता है तो बॉडी में बहुत ही आसानी से फिट आ जा रहा है और ये देखने में काफ़ी ज़्यादा अच्छा लग रहा है। और फ्रंट में जो पूमा लिखा हुआ है वो देखने में काफ़ी ज़बरदस्त लग रहा है। तीसरे नंबर पे हमारे पास जो हुडेड Sweatshirt आता है, ये एक ब्लैक कलर का हुडेड Sweatshirt है और ये डुकाटी की तरफ से आता है। तो चलो इसे खोलते हैं। इसमें भी हमें एक बड़ा सा हुड देखने को मिल जाता है। हुड अगर थोड़ा सा बड़ा हो ना तो उसे ऐसे फैला के रखने से ना देखने में काफ़ी ज़्यादा अच्छा लगता है। और इसमें हमें ड्रॉस्टिंग लगा हुआ मिल जाता है। ड्रॉस्टिंग में भी आपको यहाँ पर रेड कलर के कैप लगे हुए मिल जाते हैं, जो कि देखने में अच्छे लग रहे हैं। नीचे चले तो यहाँ हमें जिप क्लोजर देखने को मिल जाता है, जो कि इजीली अप एंड डाउन हो जा रहा है और आपको डेफिनेटली एक अच्छी क्वालिटी की जिप देखने को मिलता है। और साथ ही साथ आपको ना जिप के साथ यहाँ पे ना इस तरह डुकाटी का लोगो एंड 1926 लिखा हुआ मिलता है और ये रबर का है, जो कि देखने में काफ़ी ज़्यादा अच्छा लग रहा है और एक अलग सा ही ब्रांडिंग के साथ साथ ना एक स्टाइल को ऐड कर रहा है। और नीचे आने पे आपको यहाँ पे चेस्ट में डुकाटी का ब्रांडिंग देखने को मिल जाएगा। ठीक डुकाटी के नीचे आपको यहाँ पे ना हॉरिजॉन्टल स्ट्रैप देखने को मिल जाता है, जो कि एक स्ट्रैप नहीं है, ये एक रिफ्लेक्टर है। जब लाइट आप पे पड़ेगा ना तो ये ना चमकने लग जाएगा और आप ना विजिबल हो जाओगे। तो it is kind of a safety purpose के लिए भी दिया है और एक अच्छा सा लुक भी प्रोवाइड करता है। वाले हुडेड Sweatshirt में आपको तीन कलर देखने को मिल जाते हैं, ब्लैक, वाइट एंड रेड, जो कि देखने में काफ़ी ज़्यादा अच्छा लग रहा है और एक अच्छा सा कॉम्बिनेशन बन के आता है। और इसमें हमें ना लॉन्ग स्लीव देखने को मिल जाते हैं, इसमें हमें रिब्ड कप देखने को मिल जाता है, जो कि इजीली स्ट्रेच हो जा रहा है, बहुत सॉफ्ट है छूने में और पहनने के बाद आपके ना बॉडी के अकॉर्डिंग फिट आ जाएगा। ठीक उसी के नीचे चलने पे यहाँ पे हमें साइड पॉकेट देखने को मिल जाता है और डेप्थ वगैरह काफ़ी अच्छा है और अंदर का कपड़ा जो यूज करा गया है ना वो छूने में काफ़ी ज़्यादा सॉफ्ट है, स्मूथ है और बहुत ही अच्छा वाला फील आ रहा है। ठीक उसी के नीचे चलने पे यहाँ पे हमें रिब्ड हैम देखने को मिल जाता है। तो बैक से देखने पे यहाँ पे हमें अलग से स्टाइल नहीं मिलता है, लेकिन हाँ इसमें जो स्टाइल ऑलरेडी दे रखा है वो देखने में काफ़ी ज़बरदस्त लग रहा है। और इसके लेफ्ट वाले स्लीव में ना आपको यहाँ पे ना एक जिप लगा हुआ मिलता है और इसमें काफ़ी ज़्यादा स्पेस है, हाथ अंदर तक जा रहे हैं, सामान वगैरह भी रख सकते हो, लेकिन ये स्टाइल के पर्पस में दे रखा है।
फैब्रिक छूने में काफ़ी ज़्यादा सॉफ्ट है, स्मूथ है और बहुत ही अच्छी क्वालिटी की फैब्रिक है। हाँ, और ये 100% कॉटन तो नहीं है, लेकिन हाँ आपको इसमें 60% कॉटन और 40% पॉलिस्टर देखने को मिल जाता है, जो कि एक बहुत ही अच्छा कॉम्बिनेशन है। इजीली स्ट्रेच हो जाता है और आपके बॉडी के अकॉर्डिंग फिट आ जाएगा। ये एक बाइकर हुडेड Sweatshirt है जो कि देखने में काफ़ी ज़्यादा अच्छा लग रहा है और इसे आप पहन के ना बाइक चलाओगे आप पे ना एक अलग से ही नज़र जाएगा। मैंने इसे लिया है पंद्रह सौ चौहत्तर रुपये में। लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, अगर आप इसके लिए जाना चाहते हो तो जा सकते हो। ये एक मल्टी कलर हुडेड Sweatshirt है तो देखने में काफ़ी ज़बरदस्त लग रहा है। इसमें हमें रेड कलर, वाइट कलर और यहाँ पे चेस्ट में डुकाटी लिखा हुआ मिल जाता है, जो कि देखने में काफ़ी अच्छा लग रहा है। और साथ ही साथ इसके लेफ्ट वाले हैंड में ना यहाँ पे हमें एक जिप लगा हुआ मिलता है, जो कि इसके ना लुक को काफ़ी ज़्यादा इन्हांस कर देता है और ये देखने में वाकई में काफ़ी ज़बरदस्त लग रहा है। अगर आपको ये वाला बाइकर हुडेड Sweatshirt पसंद आया तो आपको डेफिनेटली ये वाला भी पसंद आएगा। और दो मैं हुडी ऐसे ही रिकमेंड कर देता हूँ जो आपको लेना चाहिए, क्योंकि ये भी वाकई में काफ़ी अच्छे हुडी हैं, जैसे कि ये और ये। वीडियो अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक कर दे, चैनल को सब्सक्राइब कर ले और मुझे टेलीग्राम में फॉलो करना मत भूलिएगा, उधर ना हम बेस्ट डील प्रोवाइड करते हैं।